Welcome guys, कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे होंगे। साथियों, excel VBA में आज हम सीखेंगे UDF यानी कि User Defined Function. अभी तक हम सीख रहे थे VBA के इनबिल्ट फंक्शन, या फिर आपने एक्सेल में भी कोई ऐसा फंक्शन लगाना है जो एक्सेल में मौजूद नहीं है या फिर VBA के अंदर मौजूद नहीं है, यानी कि आप अपना फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं। आपको क्या रिजल्ट चाहिए, किस प्रकार का रिजल्ट चाहिए, तो आप अपने अनुसार कोई एक फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं, एक फंक्शन बना सकते हैं VBA के अंदर। ये कैसे करेंगे तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji channel. तो चलिए सीख लेते हैं। तो साथियों, UDF की इस सीरीज़ के बाद आपको VBA के इनबिल्ट फंक्शन पर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा, आप अपने नाम के फंक्शन बना सकेंगे। UDF आपने काफ़ी पढ़ा होगा कि UDF होता क्या है। आज हम इसको क्लियर कर देंगे कि इसका मतलब होता है User Defined Function. अब User Defined Function किसे कहते हैं? जैसे एक्सेल में फंक्शन होते हैं, हमने सम का फंक्शन यूज़ किया या फिर हमने वी लुकअप का यूज़ किया या फिर हमने VBA में भी बहुत सारे फंक्शन करवाए। इसी प्रकार आप चाहें तो अपने नाम का फंक्शन बना सकते हैं। अब इसका यूज़ क्यों करते हैं? देखिए, VBA के ज़रिए इसका यूज़ तब करते हैं जब आपको लगे कि आपकी कुछ ऐसी कस्टमाइजेशन है जो VBA के फंक्शन से या एक्सेल के फंक्शन से नहीं मिल पा रही है, तो ऐसी कस्टमाइजेशन को करने के लिए हम User Defined Function का यूज़ करते हैं। अब इसको लिखने के लिए पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लें। जैसे कि मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ equal to sum, bracket start करेंगे तो यहाँ पे देखिए, चाहे वो फंक्शन एक्सेल में हो या VBA में हो, सभी में एक चीज़ कॉमन है और वो होती है उसका पैरामीटर यहाँ पे, है ना, यानी कि इनपुट वैल्यू। हमने उसमें कुछ इनपुट वैल्यू देनी होती है। ऐसा कोई भी फंक्शन नहीं है जिसमें पैरामीटर यूज़ ना होता हो। अब आप कहेंगे ऐसे तो बहुत से फंक्शन है, जैसे कि मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ equal to today bracket start and close. देखिए, हमने कोई भी इसका पैरामीटर यूज़ नहीं किया, एंटर प्रेस करेंगे तो ये करंट डेट निकाल के दे रहा है, लेकिन इसके अंदर भी पैरामीटर है तभी तो ये करंट डेट निकाल के दे रहा है। या फिर मैं यूज़ करूँ यहाँ पे रो ब्रैकेट स्टार्ट, यहाँ पे देखो पैरामीटर दे रहा है, है ना, रेफरेंस मांग रहा है, लेकिन मैं रेफरेंस नहीं देता, मैं क्लोज करके एंटर प्रेस करता हूँ तो ये रो नंबर बता रहा है कौन सी, जिस रो के अंदर थे ये रो नंबर यहाँ पे डिस्प्ले करेगा। तो ये इसका एक पैरामीटर है जिसकी वजह से ये फंक्शन काम कर रहा है, हमको आउटपुट वैल्यू निकाल के दे रहा है। तो हम यूज़ करेंगे User Defined Function. हम किस प्रकार से अपना फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं उसके लिए हम यहाँ पे आएंगे। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, इसमें हम सब रूटीन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अभी तक तो हम क्या कर रहे थे, हम करते थे सब, अपना मैक्रो या अपने कोड का नाम और एंड सब, लेकिन अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे फंक्शन।
और फंक्शन का नाम, जिस भी नाम से आप फंक्शन बनाना चाहते हैं, हम अपने नाम से फंक्शन बना रहे हैं, मैं बना रहा हूँ यहाँ पे मनोज, राइट, और एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए नीचे जब एंड सब होता है उसी प्रकार ये ऑटोमेटिक एंड फंक्शन ले लेगा। अब हम यहाँ पे आके देखते हैं, इधर आता हूँ मैं और यहाँ पे करता हूँ equal to M A N, तो देखो सबसे ऊपर आ गया फंक्शन का नाम, है ना, ये फंक्शन का नाम यहाँ पे ले लिया। ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे कोई पैरामीटर नज़र नहीं आएगा। आपने अपने यूजर को या अपने क्लाइंट को ये चीज़ बतानी पड़ेगी कि आपने कितने पैरामीटर लिए हैं, राइट। अभी ये वैसे भी काम नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे कोई पैरामीटर डिफाइन नहीं है, इसका सिर्फ फंक्शन क्रिएट किया हमने कि इस नाम से फंक्शन क्रिएट हो गया, लेकिन काम क्या करेगा वो तो अभी हमने यहाँ पे पैरामीटर देना है ना। और यहाँ पे पैरामीटर का मतलब है कितने वेरिएबल देने हैं, हम यहाँ पे वेरिएबल डिफाइन कर देंगे इसके अंदर कि जितने पैरामीटर हमने देने हैं यहाँ पे। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, मान लीजिए आपने यहाँ पे करना है कि डॉलर को रुपीज़ में कन्वर्ट करना है। आपने देखा दो डॉलर बराबर कितने हो गए, सीधी सी बात है अगर सत्तर रुपये का डॉलर है तो एक सौ चालीस और पिचहत्तर का है तो एक सौ पचास। लेकिन हमने यहाँ पे लिख दिया पाँच कि पाँच डॉलर है, यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाएं और वो इसको ऑटोमेटिक रुपीज़ में कन्वर्ट कर दे, तो एक ही पैरामीटर लगेगा। हम यहाँ पे पैरामीटर लगाएंगे, इसमें यहाँ ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे आएंगे और यहाँ कर देंगे हम उसका नाम कि मैं कर रहा हूँ रुपीज़ को, मैंने लिखा रुपी एज लॉन्ग। लॉन्ग क्यों लिया मैंने, क्योंकि नंबर्स पे काम कर रहा है, हमने लॉन्ग ले लिया। और दूसरा लॉन्ग काफ़ी बड़ा डाटा टाइप है तो इसके अंदर बड़ी से बड़ी वैल्यू आ सकती है, राइट। तो हमारा हो गया यहाँ पे वेरिएबल, हमने एक पैरामीटर डिफाइन कर दिया। तो यहाँ पर तो हमने पैरामीटर को डिफाइन कर लिया। अब जो फंक्शन का रिजल्ट आएगा उसको भी डिफाइन करना है, तो ब्रैकेट से बाहर यहाँ पे आके कर देंगे हम उसको डिफाइन एज लॉन्ग, ठीक है, इसको भी हमने डिफाइन कर लिया। यानी ब्रैकेट के अंदर जो डाटा टाइप हम देंगे वो होगा पैरामीटर का डाटा टाइप, और ब्रैकेट से बाहर जो डाटा टाइप लिखेंगे वो होगा फंक्शन का डाटा टाइप। अब हम यहाँ पे फंक्शन लगा देते हैं। मैं करता हूँ इसका रिजल्ट चाहिए ना हमको, तो, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा रिजल्ट इक्वल टू, क्या रिजल्ट चाहिए हमारे पास, डॉलर की वैल्यू मान लेते हैं सत्तर, मल्टीप्लाई हम कर देंगे इसको रुपी से, बस। क्या ये चलेगा? हम यहाँ पे देखते हैं, हम यहाँ पे आएंगे, हम करेंगे equal to Manoj, bracket start करेंगे, एक ही पैरामीटर लिया है हमने, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे, तो ये तो नहीं चला। क्यों नहीं चला? क्योंकि ये रिजल्ट आ रहा है, लेकिन रिजल्ट आउट कहाँ पे होगा, वो फॉर्मूले के ऊपर आना चाहिए ना। ये जो रिजल्ट गया ये उस फॉर्मूले पे जाना चाहिए, तो ये तो नहीं गया। तो इसके लिए हम क्या करें, हम यहाँ पे एक वेरिएबल और डिफाइन करके देखते हैं। मैं यहाँ पे करता हूँ डिम रिजल्ट एज लॉन्ग, राइट। और अभी भी नहीं चलेगा क्योंकि अब हमने उस रिजल्ट को उस फंक्शन पे अप्लाई कराना है, तब हम यूज़ करेंगे इक्वल टू, हमारा फंक्शन है मनोज इक्वल टू, यहाँ पे इक्वल दो लग गए, Manoj equal to result, right. अब चलेगा। अब हम देखते हैं, यहाँ पे आते हैं, मैं इसको करता हूँ डिलीट और फिर से करता हूँ मैं equal to Manoj bracket start करके हम इसमें ये डाटा देंगे, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे, तो अभी भी नहीं चल रहा। तो अब नहीं चलने का कारण पता है आपको? नहीं चलने का कारण अब ये है कि जो हमने पैरामीटर दिया है ये पैरामीटर गलत है। यहाँ पे देखो R U P double E और यहाँ पे R E U P double E हो रहा है, तो यहाँ से इस पैरामीटर को पहले सही कर लेते हैं और अब इसको रन करेंगे वापस। हम इसको डिलीट करके मनोज करके इक्वल के साथ और इसको वैल्यू दे देते हैं, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे, राइट, चल गया। लेकिन काफ़ी बड़ा काम हो गया, इसको थोड़ा सा छोटा कर ले। मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ से यदि इसको हटा दूँ, मैं इसको कमेंट कर देता हूँ, मेरे को ये नहीं चाहिए, और इसको भी मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। सिर्फ हमको यही लाइन चाहिए। और यहाँ पे यदि मैं रिजल्ट की जगह यहाँ पे कर दूँ मैं फॉर्मूले का नाम, देन क्या अब ये चलेगा? यहाँ पे मैं कोई दूसरी वैल्यू डालता हूँ और यहाँ पे फॉर्मूला लगाते हैं, वैल्यू डाल देंगे, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे, सही चल रहा है। अब यदि इस फॉर्मूले में हम दो पैरामीटर यूज़ करें, क्योंकि हमने सिंगल पैरामीटर दिया है, क्या दो पैरामीटर ले लेगा? हम करते हैं इक्वल टू मनोज और यहाँ पे हम दे दे पैरामीटर वन कोमा दूसरा ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे, तो अब ये वैल्यू एरर दिखाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे डिफाइन ही एक पैरामीटर किया है, तो दो कैसे ले लेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि हम दो पैरामीटर किस प्रकार देंगे या एक ही पैरामीटर को हम कितनी बार यूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आते हैं, अब हम ये एग्जाम्पल थोड़ा सा चेंज करते हैं। यहाँ पे मान लीजिए हमने निकालना है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अगर मैथ में आपने पढ़ा है थोड़ा बहुत तो पता होगा पाई की वैल्यू कितनी होती है। पाई की वैल्यू मान लेते हैं 3.14, ठीक है, ये हमने पाई की वैल्यू मान ली। और पाई आर स्क्वायर का मतलब हमने दो बार आर की वैल्यू लगानी है, तो ये मैं मान लेता हूँ यहाँ पे आर की वैल्यू, यानी कि हो गया हमारा रेडियस। मैंने रेडियस को डिफाइन किया यहाँ पे, और यहाँ निकालता हूँ मैं पाई की वैल्यू। पाई की वैल्यू दे रखी है 3.14 मल्टीप्लाई रेडियस स्क्वायर का मतलब दो बार लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ रेडियस फिर से मल्टीप्लाई और फिर करेंगे हम रेडियस, राइट। मैंने क्या किया, पाई आर स्क्वायर के अंदर आपको पता है ना, पाई मल्टीप्लाई आर की वैल्यू मल्टीप्लाई आर की वैल्यू, वही तो मैंने किया। यानी कि मैंने एक यहाँ पे वेरिएबल लिया था, यानी कि एक पैरामीटर डिफाइन किया था, इसको मैंने दो बार यूज़ किया है। अब मैं इस फॉर्मूले को यहाँ पे इनको हटाता हूँ क्योंकि अभी डॉलर का नहीं दिखाएगा। अब इसका पाँच वैल्यू है, जो आर की वैल्यू पाँच है, अब इसका पाई आर स्क्वायर निकालेगा तो हम करेंगे इक्वल टू मनोज, फॉर्मूले का नाम मैंने वही रखा है और सिर्फ हमने ये वैल्यू डालनी है, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करना है, तो ये आ गया 79। यानी कि क्या किया इसने, 3.14 मल्टीप्लाई 5 और मल्टीप्लाई 5 करके देखें, इक्वल टू ये सेल मल्टीप्लाई दूसरा सेल मल्टीप्लाई तीसरा सेल, एंटर प्रेस करेंगे तो सेम टू सेम आ गया। इसको भी राउंड में कर देंगे तो 79 हो जाएगा। यहाँ पे आके हम कर देंगे इसका डेसिमल कम, 79 वैल्यू है। अब मैं बताता हूँ यदि हमने दो पैरामीटर देने हैं, अब मैं यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करूँगा, उस पर हमने ये दोनों पैरामीटर देने हैं, तब हम यहाँ पे एक और पैरामीटर को डिफाइन करेंगे, कोमा यूज़ करेंगे और हम एक और कर देते हैं वेर एज लॉन्ग, राइट। अब यहाँ पे एक रेडियस की जगह डाल देते हैं वेर। अब ये दो पैरामीटर लेकर देखो, यदि हम यहाँ पे यूज करते हैं equal to Manoj bracket start, cell address हमने दे दिया, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे तो अब देखो ये वैल्यू एरर दिखाएगा, क्योंकि अब इसको यहाँ पे दो पैरामीटर चाहिए ना कि एक पैरामीटर। यहाँ पे यदि हम करेंगे equal to Manoj bracket start, एक पैरामीटर कोमा दूसरा पैरामीटर, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे, अब ये उसका रिजल्ट शो करेगा। तो बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने आपको सिखाने की कोशिश करी है। ये हमारा पहला वीडियो था UDF के ऊपर, एक बार आप इसको प्रैक्टिस करके देखें और अब हम इस सीरीज को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए चले जाएंगे। आशा करूंगा साथियों वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। मैं कमेंट्स में बताएं, हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।